ये लो फिलहाल जो है आपका सिपाही चालक सिपाही भर्ती का रिजल्ट फाइनली यहाँ पे आपका आ चुका है। जो इनका भविष्य था वो क्लियर हो चुका है और बहुत का भविष्य जो है उज्जवल हो चुका है और उनको ढेर सारी शुभकामनाएं हमारी तरफ से, हमारी टीम की तरफ से। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि चालक सिपाही के लिए टोटल 1722 पोस्ट था, लेकिन उनमें से सोलह सौ उनतालीस का ही चयन हुआ, बाकी जो सीट है वो खाली रह गया। तो यहाँ पे अब अगले भर्ती में इसको भरा जाएगा। तो यहाँ पे कल ही रिजल्ट आ गया था और मैं ये वीडियो आज बना रहा हूँ क्योंकि हिंदुस्तान पेपर में कवर किया हूँ। तो देखिए यहाँ पे आपको कह रहा है कि बिहार पुलिस में चालक सिपाही पद के लिए परीक्षा हुई, जिसका परिणाम जो है कुल 1600 यानी परिणाम जो है सोमवार को ही जारी कर दिया गया था। और उसके बाद कह रहा है कि कुल सोलह सौ उनतालीस भर्तियों अभ्यर्थियों का चयन किया गया है और 2019 में चालक सिपाही के 1722 पदों के लिए विज्ञापन जारी किया गया था। लिखित परीक्षा हुआ, शारीरिक परीक्षा हुआ और उसके बाद जो है वाहन चालन दक्षता परीक्षा के आधार पर अंतिम रूप से इनका चयन हुआ। मतलब ये होता है कि जो ड्राइवर का आपका वैकेंसी आता है उसका जो फाइनली सिलेक्शन होता है वो आपका डीईटी के आधार पे होता है, मतलब जो गाड़ी चला चलवाया जाता है उसके आधार पर होता है फाइनल सिलेक्शन। बाकी सभी का अपना अपना अलग अलग प्रोसेस है। जैसे बिहार पुलिस वाला ले लो तो अगर आप उसमें तैयारी कर रहे हैं तो वहाँ पे आपको जो है फिजिकल के आधार पर होगा, और जबकि यहाँ पे आपका चालक वाले में आपका डीईटी के आधार पे होता है। आगे इसी में कह रखा है कि सीएसबीसी के मुताबिक पिछड़े वर्गों की महिलाओं के लिए अड़सठ सीट आरक्षित था, पर योग्य अभ्यर्थी उपलब्ध ना रहने के कारण ये पद जो हैं खाली रह गए हैं। चालक सिपाही के तौर में चौदह महिला उम्मीदवार उपलब्ध हुई जिनका चयन कर लिया गया है। और आपको अभी अब पता है कि पिछले वाले जो नियम थे वो नियम अब बदल चुके हैं। मतलब ये कि अगर जनरल के लिए 200 सीट है तो उस 200 सीट के अंदर जनरल ही आएंगे सेलेक्ट होके। अब ये ना कि उसके अंदर किसी को भी डाल दो अगर जनरल अवेलेबल नहीं है, तो ऐसा अब नहीं है। अब ये नियम ख़त्म हो चुका है। सबके लिए सीट कैटेगराइज होते हैं, बटे होते हैं और उसी सीट में जिस कैटेगरी का खाली है उसी कैटेगरी को भरा जाएगा। आगे क्या रखा आपको कि यहाँ जो है B S A P one यानी गोरखा बटालियन कहते हैं इसको, तो गोरखा बटालियन के कुल 22 पद आरक्षित थे और इन रिक्तियों के विरुद्ध सात योग्य अभ्यर्थी हैं जिनका चयन हुआ और इस श्रेणी के पंद्रह पद रिक्त रह गए। और आप देखेंगे ओवरऑल तो कई सारा पद रिक्त ही रह गया। और ओवरऑल जो है सिलेक्शन जो हुआ है 1722 में से सोलह सौ उनतालीस पोस्ट का सिलेक्शन कर लिया गया है और बाकी जो पोस्ट बच गया उसका सिलेक्शन अब अगले वैकेंसी के थ्रू किया जाएगा। सो जिनका भी सिलेक्शन हो गया वो अगर अवेलेबल हैं, हमारी वीडियो को देख रहे हैं तो हमें कमेंट ज़रूर करिएगा। तो चलिए बेस्ट ऑफ लक आप सभी को। और जिनका नहीं हुआ है वो आने वाले एग्ज़ाम के लिए, फायरमैन के लिए, exciseconstable के लिए या फिर आने उससे भी आगे अगर कोई वैकेंसी है तो उन सभी के लिए तैयार रहिए। तो चलिए बेस्ट ऑफ लक आप सभी को। और दिल छोटा कभी मत करना, क्योंकि अगर आप ही हार जाओगे तो फिर जीतने के लिए बचेगा क्या। तो चलिए मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखना। जय हिंद।